हलो दोस्तों नमस्कार परणाम जैच्छटी मैं आज च्छट पूजा है जो कि आज च्छट पूजा का नहा खा है जो कि नहा खा के त्यारी जब दस तरीके से चल रही है दोस्तों चलिए आप लोग को दिखाते हैं और मेरे घर में माता जी कर रही है च्छट जो कि आज नहा नखाया इस वज़े से सब कोई नहां फीच करके रेडी हो गया और परसाद बनने की त्यारी चल रही है दोस्तों क्योंकि सारे लोग लगे हुए परसाद बनाने में चलिए आप लोग को दिखाते हैं कि परसाद किस तरह से बनाया जाता है चटी मैं या का परसाद बहुत टे कि परसाद कि तरह से क्या-कया व्यवस्त से परसाद बनने के लिए क्या-कया व्यवस्त कीया गया है ऑप लोग को दिखाते हैं कि इस तरह से बंदाने के लिए पाप हुआ चुलह हुआ लेप रहे हैं और इधर देखिए उधर परसाद भी कट रही है और इधर चुला बनाने में दोनों लगे विपड़े हैं और इधर देखिए दोस्तों परसाद जो कटा हुआ है जो मुनगा के सबजी है और पटल और स्वाग और इधर देखिए आलू कटा हुआ है और चना का जो कि काट करके रेडी कर लिया गया है और बनाने के लिए परसाद आग जलाने से पहले दोस्तों पूजा पाट चुला कर किया जा रहा है जो कि पूजा पाट कर रही है और पूजा पाट करने के बाद आग जलाए जाएगा जो कि देखिए कितना बड़ा चुला बनाया गया है अब इधर में पूरी परसाथ बनने के लिए रखा हुआ है जो कि आलू है और चना के दाल है जो कि पूरे गौंग को परसाथ बाटने के लिए परमंद किया गया है जो कि परसाद तो परसाद होता है दोस्तों जो कि और तो और दोस्तों चुला का पूजा पाठ हो गया है और देखिए आग जलाया जा रहा है परसाद बनने के लिए चुला को मजबूती करने में इधर देखे बाबा जो चुला को में मट्टी लगा रहे हैं लेप लोंकी कड़ाई हीले नहीं क्योंकि कड़ाई हील जाएगी दोस्तों इंट्या पर बनाया गया है तो कड़ाई हील जाएगी तो सारा सारा प्रसादी सब्जी है जो गिर जाएगा दोस्त जो कि देख सकते ही इंदर काथल का सबजी कट रहा है इसका भी सबजी बने का का सबजी कि इधर चड़ा बने का बनने की कगारा पर है मनका रेडी हो गया है थोड़ा देडी में ऊथर जाया गा दोस्तो अइधर देखिये बचका के लिए आलू उदर छिला रहा है दोस्तों क्योंकि पाच परकार के सब्जी बनता है पर साथ में पुरिगोंवालों के खिलाने के लिए इदर देखे मुनगा का सब्जी आलू पटल का सब्जी दोनों बनका त्यार हो गया इदर कठल जल्दी जल्दी काट रहे है सब्जी पर इडरी हो गया है और परसाथ खाने के लिए पूरे गौूंमें कहा दिया गया है और देखे धीरे-धीरे करके एकका ज़िए गर पर आ हो